प्रतिक्या बन जाए आओ बेटा अपने घर चलो प्रतिक्या माइकी आई और किसन्वा नदारत इतो वही हाल अपया कि रसकुले से रसकायबर और खाले गुला-गुला बचा होई या सही बात बोल रहा है लखिया कृष्टिवा उस दिन अंगत भया को बहुत मारे रहा ओकरे गुलगुला अभू तक उनके सरीद में फईसे का फईसे है एह लिए कह रहे है बिटा पहले रजगुला का रस यानि कि किसनवा का पता लगा थे तब जाके अंगत भया का सारा गुलगुला ठीक होगा दीदी अरे का दीदी दीदी लगा रख है तुम्री दीदी ने ना अज सब के मूँपे कालिक पोद्दी है और वैसे भी ससुराल से खदेळियों आवरत को कौन पूछता है बताओ अरे तुम्हाँ ना भालतु में ना हमरे अंदर की कमी ढूणती रहती हो देखो, देखो तुम्हेरी भाहिन में का कमी है क्या हुआ दीदी, आप ठीक तो है ना अरे सुकर है कि बाबा इको बहुते परेम करता है नहीं तो बाबुजी इतनी बड़ी गल्ती के लिए ना इके बोटी-बोटी करके ना कुट्टे को खिलाये देते जल उड़ाओ का पता लगाते है नमस्कार प्रफेसर साइब कैसे हो? जवाब नहीं दिया? का हुआ? हमसे नलाज है का? अरे प्रफेसर साब, हम तो बस ही देखे कि आप बाहर से आ रहे हैं और कौनों परिसानी में चरूर लग रहे हैं तो बस आपका हालचाल पूछने चले आए अब अगर आपको कच्छू नहीं पता ना है तो बत बताईए प्रफेसर साब देखिये, हम अच्छे विचार से आने हैं आप हमसे अप तो अच्छे विचार से बात कर लीजी, प्रफेसर साहिब इका, इद्तों भागवा हेले बेटा हम तो कह रहे थे कि कौनू चक्कर तो जरूर है अब इसी चक्कर में अगर अपना चक्कर चल जाए ना तो बहुते बढ़िया होगा तो गाए ना कि हमरे अंगत भईया को ऐसी ऐसी कमजूरी में देखकर हमरा खून खौलता है अब किसनवा हमको छोड़ दिये तो का हुआ हम किसनवा को ना ही चोड़ेंगे कभी ना ही दीदी बताइए ना क्या हुआ अरे तुम मा उसी नहीं बनोगी जूट मूट बॉली थी के इपेट से है हमने कभी भी जूट नहीं बोला क्रिश्णा ने हमसे जबर्दस्ती जूट बुलवाया था अगर बाबा ने तुमको जूट बोलने के लिए का और तुमने बोल दिया कैसे तुमने आज सब के सामने सच बोला पहले नहीं बोल सकती थी सब नाटक करने की का जरूती, कॉमल से ही गह रही है. अगर तुम पहले बता देती, तो दो घरों के लोग इतने परिशान नहीं होते. तुमने पहले क्यों नहीं बताया? अब मैं अपको क्या लगते? क्या हमने क्रिष्णा को समझाने की कोशिश नहीं की? कि वो जूठ ना बोले और सब को सच बता दे? लेकिन मम्मी, जिस तरह से धंकी देकर हमारा मूँ बन कर आदिया चाहता था ना, आप लोग नहीं समझ सकते. मम्मी, कहना और बोलन तो बहुत ही असान, लेकिन जब अगीकत में उस इंसान के साथ रहना पड़े ना, तब पता चलता है कि कितनी मश्किल होती. आप देखिया बेटा, कैसे आप साम लोग हो रहे हमें? हमें, आप भी? नहीं बेटा, नतेग्या, हमारा मतलब वो नहीं था बेटा. नतेग्या, नीती, माजी देखिये ना, बेटा, हम तो हैसे ना, नुम्हें दो हार भांदिल पेल्ले लेती हो. दीदी, फ्लीज, दीदी, चुप्पो, जाएना. आरजी, अधिले जो. जाए, दीदी. देखी ना, जादे जूट मूट के मीठ बनने का काफल होता है सो. कैसा मूँ बन गया था उसका जब पावा ने थपड मारा था. चली थी इक घर के मर्दों को अपनी उंगली पर न चाने. अब आबा को तो बस में करिये ली थी. उसको लग रहा था कि हमरे पती को भी अपने बस में कर लेगी. और फिर करेगी घर पर राज. पढ़का आई राज करने वाली. एतना दिन इगर में रही लेकिन यहां के मर्दों को नहीं समझ पाई. रेखा, कैसे दुन्नू मिलके जलील कर दिये उनको. जाते वकत मूँ कैसा हो गया था. एकदम भूकी बच्चिया जैसा. इस अब तमासा देखके तो ऐसा लगत है कि जूट नई की दुलहिन नहीं बलकि बाबा ने बोला था. लेकिन जलील बिचारी बाबा की औरत का होना पड़ा. तुमको बड़ी वह बिचारी लग रही है? तुमको का लगता है? क्यों एकदम सच्ची है? नहीं, ताली दुन्नू हाथ से बचता है. तुमको बहुत सव खा रहा है तो कहो ना. जाके माफी मांग लेते हैं उससे. अरे, अब हमका का पता की का सही है और का गलत है? जहीं गलत का नहीं पता है तो बिचार करके बोलो. समझी? अबू यहां की नईखी बहुरिया और क्रिस्ना बो नहीं है. खादेड़ी हुई अउरत है. तुम देखना, एक घर में कभी उसका पैर नहीं पड़ेगा. तुम जबूद अजबूद दिए और का नहीं पता है.